अपने यूटूब चैनल मेरित पन बाशपई पे आपका बहुत-बहुत सौगत करता हूँ जैसा कि आप सभी एस्प्रेंट जानते हैं कि SAC CHSL 2021 का टीर टू का रिजल्ट का डिले आपका पब्लिस किया गया आपकी जो टाइपिंग है जो CHSL 2021 बाले जो एस्प्रेंट है उन टाइपिंग के लिए इससे पहले जनरली क्या होता था कि minimum SSC बन मंद का टाइम तो इस्ट्वेंट को देती थी और जो इनके मार्क्स पब्लिस किये जाएंगे वो 23 तारीको 23 दिसंबर से ये मार्क्स अपने देख पाएंगे 5 तारीक तक तो आप लोग देख पा रहे हैं का जील 2020 में सेलेक्ट हैं या NTPC कभी आपका फाइंड रिजल्ट आ गया है उसमें सेलेक्ट हैं या किसी भी CPO में सेलेक्ट हैं या किसी भी स्टेट लेवल के एक्जाम में आपका सेलेक्शन हो गया है तो आप सभी experience से हाँ जोड के मैं request करता हूं कि जो इनकी टाइपिंग 6 जन्वरी को होने वाली है उसको आप skip करिए बैसे भी इनका बहुत ज़्यदा नुकसान हो गया है क्योंकि नुकसान इस बज़े से हुआ है आप इस चीज को समझ सकते हो कि मा लेते हैं यूर की cut-up 199 लगी है ठीक है अब इनके जो marks आएंगे वो 23 तारिक को आएंगे तो 20 उ उसका qualify नहीं होगा और अगर उसके पास 10 नंबर का भी बेटेज नहीं है मा लेते हैं tier 2 में इतना marks नहीं आता है कि 10 नंबर का भी उसका बेटेज हो पाए तो उसको फिर दिक्कत हो सकती है क्योंकि 10 नंबर का तो minimum बेटेज होना ही चाहिए अगर आपको final selection लेना है तो वो ना इधर का रहा ना उधर का रहा कम से कम वो बच्चे जिनके पास बेटेज नहीं है वो अलड़ी जो competition उससे बाहर हो जाते है लेकिन यहाँ पर उनके पास यह पॉर्चिंटी से काफी उन्हें लेट प्रोबाइट करा रहा है तो बस आप सभी से यही कहना चाहता हूं जो इनका होगा या नहीं होगा तो जो CHSL 2021 के एस्परेंट हैं उनसे भी मैं यही रिक्वेस्ट करूँगा कि अपनी टाइपिंग पर फोकस करिए आपकी टाइपिंग 6 जनवरी को लगी होई है जब अर्दस तरीके से preparation करिए यह आपका peak time चला है कम से कम 4 से 5 घंटे आपको preparation कर नहीं है और यह जो बचा हुआ टाइम है इसमें आप previous जो पैसेज हैं CHSL CGL के इनको आप जब अर्दस तरीके से कम से कम 2 से 3 बार इन्हें repeat करो तो इसके लिए आप हमारा course भी जोईन कर सकते हैं अगर आपको course जोईन करना है तो करना क्या है 6307 185699 इस नंबर पर आप 2019 में सेलेक्ट हैं NTPC का भी रिजल्ट आया इसमें सेलेक्ट हैं तो आप प्लीज जो CHSL 2021 की टैपिंग होने वाली है इसको भी स्किप परिए और DB आगे होगी उसको भी स्किप परिए ताकि जो जिनियून बच्चे उनको यहां पे benefit मिल पाए और जितने भी बच्चे जो य जो कि इस बार धेर सारी जो वेकेंसी हैं वो आपको फायदा पहुचाने वाली जैसे CHSL 2020, CGL 2020 उसके लावा आपकी NTPC की, Group D की वितर तक final हो जाएगी तो धेर सारे बच्चे यहां पर आस-पास हैं जो यहां पर भी exist करते हैं तो यह बच्चे जो हैं वो अगर DB को skip करेंग तो आपको benefit मिलेगा उसके लावा 6072 आपकी vacancy already है तो vacancy भी CHSL के इतियास में सबस्यादा है तो इसका आपको benefit मिलेगा तो जो भी बच्चे जो 2021 बाले experiment हो उनसे यह कहना चाहता हूँ अपनी typing को आपको बिलकुल भी हलके में नहीं लेना है typing अच्छे तरीके से प्रिपर कर करनी है offline tapping करते रही है वो आपकी speed है कुरेशियो उसको बहुत ज़्यदा boost करेगा online भी करिए लेकिन offline करना बहुत जरूरी है आपके लिए भले एक गंटे दिन में करिए लेकिन offline tapping आपको करनी करनी है उसके लावा ज़्यादा ज़्यादा focus आपका previous जो set है जो CHSL CGL के उन प sprint है उनका फाइदा हो पाएगा और जो जिनी उन बच्चे है उनको selection मिल पाएगा तो करना क्या है अब CHSL 2021 बारे जो sprint है उनकी भी जिम्मेदारी है कि इस वीडियो को जादा से जादा से जादा सेर करिए और अपनी ये जो बात है बड़े बड़े यूटूबर्स तक भी प सब्सक्राइब करना है तो प्री चनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा